दोस्तों, हम सभी को पता है कि मारुति की गाड़ियाँ जो है वो टोयोटा में रीबैज होकर सेल होती हैं और टोयोटा की गाड़ियाँ जो है वो मारुति में रीबैज होकर जाती हैं। जैसे कि हमने अभी देखा था, जो इनोवा हाई क्रॉस हमें टोयोटा में देखने को मिलती है, वो इन्विक्टो के नाम से अभी अभी मारुति ने लॉन्च की थी। अभी इसी तरीके से एक और एग्ज़ाम्पल हमें देखने को मिला है, जिसका नाम है toyota rumion. तो ये गाड़ी जो है आपकी मारुति सुजुकी अर्टिगा ही है, बस ये आपका टोयोटा के साथ में टोयोटा की रीबैजिंग होकर सेल होने वाली है। अब यहाँ पर कुछ बड़ी बुनियादी सवाल खड़े होते हैं कि नंबर एक, क्यों भाई क्यों तो वो इनका आपस में पैक्ड है कि कुछ गाड़ियाँ उनकी और कुछ गाड़ियाँ इनकी जो है वो आपस में एक दूसरे सेल करेंगे। उससे क्या होगा, आपकी सेल्स भी बूस्ट होगी और नंबर ऑफ़ कार्स भी फ्लीट में बढ़ जाएँगी। अब दूसरा सवाल ये आता है कि क्या toyota rumion के लिए जाना चाहिए? तो यस, डेफिनेटली जाना चाहिए। और क्यों जाना चाहिए उस बात को मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा इस वीडियो में। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कुछ ऐसी बातें जो आपको toyota rumion में देखने को मिलती हैं बेहतर। अब यहाँ पर तीन गाड़ियाँ एक जैसी हमें देखने को मिल जाती हैं। एक आपकी आती है अर्टिगा, जो आपकी एरिना के थ्रू सेल होती है। एक आपकी आती है XL6 जो थोड़ी प्रीमियम हो जाती है, जो आपकी नेक्सा के थ्रू सेल होती है। और फिर आपकी बीच में कहीं पे आके अटक जाती है toyota rumion. अब toyota rumion के अगर आप प्राइसेस को देखोगे तो यहाँ पर आप देखो, इस गाड़ी का एक शोरूम शुरू हो रहा है ग्यारह लाख बयासी हजार रुपए से। और यहाँ पर आप देख सकते हो इसके पेट्रोल के वेरिएंट्स आपको कौन कौन से देखने को मिलेंगे। उसके साथ साथ ऑटोमेटिक में इसमें एस ऑटोमेटिक और वी ऑटोमेटिक देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ अगर अर्टिगा का स्टार्टिंग देखोगे आप तो यहाँ पर नौ लाख छिहत्तर हजार रुपए से स्टार्ट हो रहा है और XL6 का देखोगे तेरह लाख सत्रह हजार रुपए से स्टार्ट हो रहा है। तो rumion के प्राइसेस कहीं ना कहीं ये दर्शाते हैं कि यहाँ पर इस गाड़ी को इन दोनों गाड़ियों के बीच में पोजीशन किया गया है ताकि ये अपना एक मार्केट जो है वो एस्टेब्लिश कर सके। और एक अच्छी बात यह है कि rumion सीएनजी में भी अवेलेबल होगी। सिर्फ एक वेरिएंट जो कि एस वेरिएंट आपका होगा वो सीएनजी में अवेलेबल होगा, जो कि बारह लाख नवासी हजार रुपए का आपको देखने को मिलेगा। अब मैं एक खास बात बताता हूँ आपको, अगर rumion के लिए जाते हो ना तो उसमें प्राइसिंग के मामले में तो है दोनों के बीच में, लेकिन एक और चीज यहाँ पर खास देखने को मिल जाती है और वो है आपकी कैप्टन सीट्स, जो आपको XL6 में देखने को मिलती है वही आपको इस गाड़ी में देखने को मिल जाती है। और अब एक एक करके मैं आपसे कुछ बातें शेयर करता हूँ कि कैसे rumion जो है वो डिफरेंट हो जाती है आपकी अर्टिगा से। तो सबसे पहली बात तो मुझे इस गाड़ी के लुक्स जो है वो अर्टिगा से बेहतर लगे देखने में, ज्यादा प्रीमियम लग रही है। और यहाँ पर जो डिजाइन पूरा का पूरा दिया गया है, जो फ्रंट ग्रिल दी गई है, वो टोयोटा इनोवा हाई क्रॉस से कहीं ना कहीं इंस्पायर्ड है, तो थोड़ी सी एक प्रीमियम गाड़ी की लुक एंड फील दे रही है। दूसरा, ये गाड़ी आपको ज्यादा लेंदी देखने को मिल जाती है। अगर आप दोनों के डायमेंशन कंपेयर करोगे तो ये गाड़ी आपको 4420 मिलीमीटर लंबी देखने को मिलती है, जबकि अर्टिगा आपकी 4395 तिरालीस सौ पिचानवे मिलीमीटर आपको देखने को मिल जाती है। उसके साथ साथ यहाँ पर इस गाड़ी में आपको ट्रैक्शन कंट्रोल भी देखने को मिलता है, जो कि आपको अर्टिगा में नहीं देखने को मिलता है, भले ही आप वी एक्स आई वेरिएंट तक के लिए चले जाओ। और यहाँ पर आपको कैप्टन सीट देखने को मिल जाती है, जो कि अर्टिगा में नहीं आती है, वहां पर आपको बेंच सीट्स ही देखने को मिलती हैं। उसके साथ साथ अगर इसका जो वेरिएंट मैंने चूज किया था वो एस वेरिएंट चूज किया था, जहां से इसकी शुरुआत होती है, उस वेरिएंट में front, second and third row में आपको हेडरेस्ट देखने को मिल जाते हैं, जो कि अर्टिगा में आपके सिर्फ फ्रंट और रियर में आते हैं।
उसके साथ साथ अगर और बेहतर चीजों की बात करूं तो यहाँ दोनों फ्रंट और रियर में आपको कप होल्डर्स देखने को मिल जाते हैं। हालांकि अर्टिगा में सिर्फ आपको फ्रंट में ही देखने को मिलते हैं। उसके साथ साथ एक और बहुत अच्छी बात जो कि यहाँ पर देखने को मिल जाती है, जिससे कहीं ना कहीं आपके पंद्रह बीस पच्चीस हजार रुपए बचने वाले हैं, आप समझ ही गए होंगे, इसमें आपको वारंटी देखने को मिलती है। अगर यहाँ पर देखें तो यहाँ आपको तीन साल की एक लाख किलोमीटर की वारंटी देखने को मिल रही है, जिसको एक्सटेंड कराने की कोई जरूरत ही नहीं है। और वहीं अगर आप मारुति के साथ में जाते हो अर्टिगा के साथ में, तो वहां दो साल की चालीस हजार किलोमीटर की वारंटी आपको देखने को मिल रही है, जो आपको बहुत सारे डीलरशिप जो है एक्सटेंड करे बिना गाड़ी की डिलीवरी ही नहीं देंगे। तो वहां पर डेफिनेटली आपको पांच साल एक लाख किलोमीटर करवानी पड़ेगी और यहाँ आपके वो दस पंद्रह हजार रुपए सीधे सीधे बच रहे हैं। तो ये कुछ करके बातें हो गई जिस वजह से rumion मेरे को एक बेहतर चॉइस लगी। उसके अलावा इंजन यहाँ पर आपको वही 1500 सीसी का देखने को मिल जाता है, चार सिलेंडर इंजन है, 102 बीएचपी की पावर, 136.8 न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क और कंपनी के लिए माइलेज जो है वो 20.51 का है। और यहाँ पर आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी 45 लीटर्स की देखने को मिल जाती है। और उसके साथ साथ टायर प्रोफाइल जो बेस वेरिएंट का आता है वो एग्जैक्टली सेम एर्टिगा वाला एक सौ पचासी पैंसठ आर पंद्रह के आपको टायर्स देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों ये कुछ था इस वीडियो में। अगर आपके मन में कोई डाउट, कोई क्वेरीज हैं या फिर आप कुछ भी मेंशन करना चाहते हैं, जरूर कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा। And stay tuned on this channel for such automotive information and news updates. Bye bye, take care of yourself and remember always drive safe. Bye bye दोस्तों।